नमस्कार, आइए आज हम इस अनुक्रम तथा श्रेणी का चौथा और अंतिम भाग करते हैं। इस अंतिम भाग में आप देखेंगे कि आपने जो अभी तक समांतर श्रेणी और गुणोत्तर श्रेणी भी पढ़ी, अनुक्रम और श्रेणी के बारे में भी जाना, लेकिन फिर इस चौथे भाग में क्या है, आइए जानते हैं। इस चौथे भाग में ऐसे विशेष अनुक्रम जो दिखने में ना तो समांतर श्रेणी नजर आएंगे, ना दिखने में गुणोत्तर श्रेणी नजर आएंगे, लेकिन कहीं ना कहीं उनके अंदर छुपा हुआ है। किसी में समांतर श्रेणी छुपी होगी, किसी में गुणोत्तर श्रेणी छुपी होगी, और तो और किसी में दोनों श्रेणियां छुपी होंगी, चाहे वो जमा के रूप में हो, घटा में हो, गुणा में हो या भाग में हो। तो ऐसी श्रेणी को हम कैसे कहें करेंगे, उसके n पदों का योगफल कैसे निकालेंगे, ये हम इसमें जानेंगे। इसके लिए हमें तीन विशेष प्रकार के अनुक्रम के n पदों का योग अवश्य पता होना चाहिए, जिसे हम आगे पढ़ेंगे। वो है प्रथम n प्राकृत संख्याओं का योग, दूसरा है कि प्रथम n प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योग, और तीसरा है प्रथम n प्राकृत संख्याओं के घनों का योग। इनको जान करके तब हम विशेष अनुक्रम वाले जो अनुक्रम है उनके n पदों का योगफल पता कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि प्रथम n प्राकृत संख्याओं का योग। तो यहां एक चीज विशेष है, प्रथम शब्द, आप इसको ध्यान करें। प्रथम, प्रथम का मतलब पहली प्राकृत संख्या, नेचुरल नंबर होती है एक, अर्थात ऐसी संख्याएं जो एक से शुरू हैं। अब अगर एक से शुरू हैं, ऐसी संख्याओं के अंकों का योग, लेकिन प्राकृत संख्या एक दो तीन चार अनंत तक है ना, लेकिन हमें अनंत तक पता नहीं करना, हमें पता करना है n पदों का योग। तो यहां एक बड़ा सीधा सीधा नजर आता है कि इन प्राकृत संख्याएं अगर हम ध्यान से देखें तो ये सभी प्राकृत संख्याएं समांतर श्रेणी में होती हैं। आप देख लें, सभी में एक समान अंतर होता है, और समान अंतर होने का मतलब समांतर श्रेणी हो गई। समांतर श्रेणी के n पदों का योगफल आपने पढ़ा है कि एस एन यानी n पदों का योगफल किसका, समांतर श्रेणी का n बटा दो, गुणा पहला पद प्लस आखिरी पद। अब समांतर श्रेणी में एक से शुरू है तो एनवा पद कितना होगा? एन। दसवां पद कितना होगा? दस। बीसवां पद बीस। तो इस तरह से एनवा पद एन होगा। तो पहला पद एक, आखिरी पद एन। और इस तरह से हमारे पास पहला सूत्र हम पता कर सकते हैं कि एक जमा दो जमा तीन एन तक अगर हम जमा करें तो एक आ जाएगा एन गुणा एन जमा एक बटा दो। एक ये सिंबल आप देख रहे होंगे, ये सिंबल दो तरह से यूज होता है। एक तो सीधा सीधा सिग्मा एन, एक और करते हैं हम इसको यूज, और वो है सिग्मा के, और के लिख करके यहां लिख दें के बराबर एक से एन, तब भी ये यही शो करेगा। फर्क क्या है, यहां सीधा एन का मान हो गया, यहां के का मान एक से लेकर एन तक करना है और हमें सबको जोड़ना है, जो आप पहले देख चुके हो। तो इस तरह से एन प्राकृत संख्याओं का योग आप आसानी से निकाल सकते हो। इसमें दो तीन चीजें, मान लो मुझे प्रश्न आ गया कि इक्यावन से सौ तक की संख्याओं का योग बताओ। अब इक्यावन से सौ आ गया, आप कह सकते हो कि हमने तो पढ़ा था प्रथम एन प्राकृत संख्याएं। हम क्या कर सकते हैं, हम एक से सौ तक निकाल लें और एक से पचास निकाल लें, दोनों को माइनस कर दें। इक्यावन से सौ चाहिए ना, तो हम क्या कर सकते हैं, एक से सौ तक की संख्याओं का योग, उसमें से माइनस कर दें एक से पचास तक की संख्याओं का योग। अगर हम ऐसा कर देते हैं, क्योंकि हमारा जो सूत्र है ये वहीं लगेगा जहां संख्याएं एक से प्रारंभ है। थोड़ा ध्यान करना। आइए अब इसके बाद हम देखते हैं अगला कि एन प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योग। वर्गों का योग, अब वर्गों का योग का मतलब एक का वर्ग, दो का वर्ग, तीन का वर्ग, और ये है एन का वर्ग तक। सब जानते हैं हम कि अगर हमें देखने में संख्या आ जाए तो एक, चार, नौ, सोलह, पच्चीस, अगर इस तरह से लिखी हो तो ना तो ये एपी में है और ना ही जीपी में है। लेकिन एक विशेष अनुक्रम है और वो है प्राकृत संख्याओं के वर्ग। तो यदि इस तरह से संख्याएं हों लेकिन प्रथम, तो हम इसको बहुत आसानी से इनका योग पता कर सकते हैं और इनका योग होता है जितने भी पद हैं उतने पद, उनसे एक अधिक पद यानी n plus one into two n plus one बटे में छः, ये होगा सिग्मा एन। किसका sigma n? N square. Sigma n square यानी एक स्क्वायर प्लस दो स्क्वायर प्लस तीन स्क्वायर, यानी प्रथम एन प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योग एन गुणा एन जमा एक गुणा दो एन जमा एक बटा छह हो जाएगा। अब देखते हैं तीसरा। तीसरा है घनों का योग। घन पहले का एक का घन एक, दो का घन आठ क्यूब, तीन का घन सत्ताईस। अगर हमें इस तरह से संख्याएं दे रखी हों, ये भी ना एपी में है ना ही जीपी में है। इनकी खास बात क्या है? घन किसके? प्रथम, इसको जरूर ध्यान में रखना, प्रथम एन प्राकृत संख्याओं के घन। अगर हमें इनका जमा निकालना है तो जो आपने सबसे पहले एन प्राकृत संख्याओं का योग निकाला था उससे मिलता जुलता है, और वो है आपने एन क्यूब निकाला, अर्थात एक क्यूब प्लस दो क्यूब प्लस तीन क्यूब। जब इनको करेंगे तो आपने देखा पहली एन प्राकृत संख्याओं का योग आपका ये आया था एन गुणा एन जमा एक बटा दो। तो कितना है? घनों का योग अगर करेंगे तो केवल इस पर हमें घात दो लगा देनी है। जैसे हमने घात दो लगाया तो वो हो जाएगी इन संख्याओं के यानी प्रथम एन प्राकृत संख्याओं के घनों का योग। अब इनको कैसे यूज करते हैं? प्रश्न डायरेक्ट नहीं आएगा, सीधा सीधा नहीं आएगा कि आपको एक क्यूब प्लस दो क्यूब प्लस तीन क्यूब पता करना है। तो प्रश्न किस रूप में होंगे, कैसे हम इनको अप्लाई करेंगे, आइए उसे देखते हैं। जैसे हमें ये श्रेणी दे रखी है, अगर मैं इस श्रेणी को ध्यान से देखूं तो इसमें कहीं से भी मुझे पता नहीं लग रहा है कि ये समांतर श्रेणी है या गुणोत्तर श्रेणी है, क्योंकि दोनों ही नहीं है। और ना ही ये सीधा सीधा जो हम पढ़ के आए थे कि वो वर्गों का योग भी नहीं दिख रहा और ना मुझे घनों का योग दिख रहा है। ऐसे में हमें क्या करना, सबसे पहले एस एन बराबर मैं इसको लिखूंगा पाँच जमा ग्यारह जमा उन्नीस जमा उनतीस, ऐसे कितने पद हैं ये कुल एन पद, तो आखिरी पद हो गया ए एन।
अब मैं दोबारा से भी इसको लिखूंगा, लेकिन अब लिखते समय क्या ध्यान रखूंगा, एक पद आगे बढ़ा दूंगा, अर्थात पांच पांच के नीचे नहीं लिखकर ग्यारह के नीचे। अब फिर से मैंने सभी अंक एक आगे खिसका दिए, तो इस तरह से करते हुए ये सब आगे लिए, तो ए एन के नीचे एक पिछला पद अर्थात ए एन माइनस एकवां पद और अगला हो गया एन पद। इन दोनों को मैंने घटा दिया और जब दोनों को घटाया तो घटाने पर आप देखो कि ये जो बाईं तरफ है ये जीरो हो गया। जीरो होने पर पांच तो ऐसे कैसे रह गया, जमा इनको ब्रैकेट में लिख लेते हैं। ग्यारह में से पांच गया छह, यहां उन्नीस में से ग्यारह गए जमा के आठ, उनतीस में से उन्नीस गए दस, और इस तरह से अगर आप आगे देखें तो ए एन और ए एन माइनस वन हमें नहीं पता क्योंकि हमें एन टर्म ही नहीं पता थी, लेकिन एक चीज पता है कि हमारे यहां से और यहां तक के पद हैं एन माइनस एक, क्योंकि एक कम कर दिया। तो इसका मतलब ये मुझे पता है कि कुल मिलाकर जो पद हैं वो एन माइनस एक हैं। इसके बाद चूंकि ये ए एन था, नीचे घटा रहे थे तो माइनस ए एन आ गया। अब माइनस ए एन को मैं बाईं तरफ ले आया तो ये हो गया ए एन बराबर पांच ऐसे कैसे है। थोड़ा सा ध्यान करो तो ये पूरा समांतर श्रेणी बन रहा है। समांतर श्रेणी में n माइनस एक पदों का योग और n माइनस एक पदों का योग का मतलब n माइनस एक बटा दो, टू ए यानी पहले पद का दुगना जमा, सूत्र में आता है n माइनस एक जब n पदों का निकालते हैं, लेकिन हमें तो n माइनस एक पद निकालने हैं, तो इसलिए यहां आ जाएगा n माइनस दो और d कितना है, सार्वंतर दो। तो इस तरह से हम इस छह से और n माइनस एक पदों का योगफल पता कर सकते हैं। कैसे देखते हैं, पांच जमा n माइनस एक बटा दो को मैं अंदर गुणा करता हूं सीधा, तो पहले बारह से गुणा किया तो दो से बारह छह बार कट गया, छह को n माइनस एक से गुणा किया जमा, जब यहां गुणा हुआ तो दो से दो कट गया, अब n माइनस एक n माइनस दो से गुणा हुआ तो n स्क्वायर माइनस तीन एन जमा दो।
इसको ठीक प्रकार से जब हम लिखते हैं तो आप देखें आपके पास आ गया एन स्क्वायर और छह एन माइनस तीन एन मतलब तीन एन, पाँच प्लस दो सात में से छह गए जमा एक, अर्थात अब आपका जो सबसे पहले आपने पढ़ा था किसी भी अनुक्रम का एनवां पद आपको पता लग गया। जब एनवां पद पता लग जाए तब आप निकालोगे एस एन, और एस एन निकालने के लिए सभी के आगे सिग्मा का निशान लगा देंगे। तो ये हो जाएगा सिग्मा एन स्क्वायर जमा सिग्मा तीन एन, यानी हम एक काम और कर सकते हैं, सिग्मा तीन एन में तीन चूंकि उसका गुणांक है, तीन को बाहर भी लिख सकते हैं, तीन को बाहर लगा दिया और सिग्मा एन जमा एक। अब यहां ध्यान क्या रखना है, एक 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 एन पद हैं, ध्यान रखना, इसलिए एक का एन पद का जोड़ सीधा सीधा आप एन भी लिख सकते हैं। ये आपने अभी पढ़ा था सिग्मा एन यानी एन प्राकृत संख्याओं का योग, आपने एन स्क्वायर भी पढ़ा था, प्रा-, प्रथम प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योग। इनको हल करके आप आराम से कैसे एस एन बराबर एन स्क्वायर प्रथम एन प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योग एन गुणा एन जमा एक गुणा दो एन जमा एक बटे में छह। उसके बाद है तीन गुणा एन यानी एन प्राकृत संख्याओं का जोड़ जमा तीन एन गुणा एन जमा एक बटा दो और उसके बाद प्लस एन, आपने इसके बाद प्लस एन, इसको हल करके आप आसानी से इस दिए हुए जो श्रेणी है इसके एन पदों का योग पता कर सकते हैं। तो आपने देखा सीधा सीधा नहीं पता था, लेकिन थोड़ी सी मेहनत करके आप इस श्रेणी को उस रूप में ला सकते हो जिस रूप में हमने सूत्र पढ़े हैं। और उदाहरण देखते हैं। उस श्रेणी के एन पदों का योगफल ज्ञात कीजिए जिसका एनवां पद दे रखा। अब यहां सीधा सीधा हमें एनवां पद दे रखा है। पिछले प्रश्न में तो हमें मेहनत करनी पड़ी थी एनवें पद की, एनवां पद दे रखा है यानी मुझे दिया हुआ है ए एन बराबर एन गुणा एन प्लस तीन। इस रूप में आप हल नहीं कर पाओगे, पहले इनको सरल भाषा में लिख लो। सरल भाषा में कैसे, एन को गुणा किया तो ये हो गया N square plus three N, ए एन अभी आपने पढ़ा था, एनथ टर्म पता लग जाए तो योग निकालना आसान होता है, और वो है एस एन बराबर सिग्मा एन स्क्वायर जमा तीन, चूंकि गुणांक है इसको बाहर निकाल दो, आसान। इसके बाद प्रथम प्राक जो प्राकृत संख्याएं हैं उनके वर्गों का योग आपको पता है कि n गुणा n प्लस एक गुणा टू एन प्लस एक बटे में छः जमा तीन n गुणा n जमा एक बटा दो। लघुत्तम लेकर के आप आसानी से इसको यहाँ रख सकते हैं, या एक और तरीका भी आसान, आप चाहें तो n गुणा n जमा एक बाहर निकाल लो, जो बचे उसमें लघुत्तम ले लो, तो आपको प्रश्न थोड़ा सा गणना में आसानी हो जाएगी। और प्रश्न देखते हैं, एक विशेष प्रश्न, एक गुणा दो प्लस दो गुणा तीन प्लस तीन गुणा चार प्लस चार गुणा पांच के n पदों का योगफल ज्ञात करो। अब फिर से ये लगता है कि जी ये तो हमें कुछ समझ में ही नहीं आया। इसमें समझने के लिए आप एक काम कर सकते हो, हमने ऐसे लिखा, पहला पद, दूसरा पद, तीसरा पद, आपको अपने आप ही ध्यान आता जाएगा और आपके ध्यान में आ जाएगा कि अगर मैंने इस तरह से लिखा तो कुछ पैटर्न जो हमने अनुक्रम के बारे में सबसे पहले जाना था कि अनुक्रम क्या होता है, एक निश्चित पैटर्न है ना, एक से शुरू करें एन टर्म तक जाएं तो एनवी टर्म में क्या होगा, एन। ये चूंकि पहली टर्म में दो है, तीसरी में, दूसरी में तीन है, तीसरी में चार है, यानी एक ज्यादा आ रहा है, एक ज्यादा आ रहा है, यानी ये गुणा होगा एन जमा एक से। मान लेते हैं कि आपको अंदाजा नहीं लगा कि जी हमें ये पता नहीं लग रहा है कि एन टर्म क्या है, तो थोड़ा सा ध्यान से देखना, आपको नजर आएगा उनमें कोई ना कोई श्रेणी, चाहे समांतर श्रेणी नजर आएगी या गुणोत्तर श्रेणी नजर आएगी। अब समांतर श्रेणी है तो उसका एनवा पद निकाल लो ए एन करके अलग से, दूसरे में मान लो गुणोत्तर श्रेणी नजर आ रही है, उसमें भी आप एनवा पद निकाल लो। अगर सीधा सीधा पता नहीं कर सकते तो आप मुख्य रूप से उसका एनवा पद निकाल लो। जैसे ही आपने एनवा पद निकाला, आप निश्चित मानना आपको जब एनवा पद पता हो जाएगा, जैसे यहां पता हो गया कितना हुआ, एन स्क्वायर जमा एन, सरल भाषा में लिखना गुणा करने के बाद, फिर आप एस एन जैसा आपने पहले किया है आप कर सकते हो। एक और प्रश्न देखते हैं।
ये एक प्रश्न है। इस प्रश्न में जब आप ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखेगा कि न्यूमरेटर में यानी अंश में सब जगह एक है और हर में इस तरह से संख्याएं लिखी हुई हैं कि हम आसानी से ना तो गुणोत्तर और ना ही समांतर श्रेणी इनको कह सकते हैं। और तो और जो हमने अभी पढ़ा था कि प्राकृत संख्याओं के वर्ग या प्राकृत संख्याओं के घन, हम तो ये हर संख्या में है और हर में अगर संख्या है तो हम किसी भी रूप में ये नहीं कह सकते कि इसमें अंश में प्राकृत संख्याओं के वर्ग या घन आ जाएं। तो हम क्या करेंगे, एक बार देखते हैं इसको। हमने इसको लिखा एस एन बराबर एक बटा एक गुणा दो जमा एक बटा दो गुणा तीन जमा एक बटा तीन गुणा चार। और ये कितने पद हैं, अभी हमें एनवा पद पता नहीं है तो हम सीधा लिख देंगे एन पदों तक, हमने लिख दिया। अब इसमें आप ध्यान से अगर थोड़ी सी गणित देखें, थोड़ी सी गणित जो हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट है गणित का, अगर आपने उस पर ध्यान दिया तो आपको इसमें गणित नजर आ जाएगा और पैटर्न नजर आएगा, और वो पैटर्न देखना ही तो इस अध्याय का उद्देश्य होता है। क्या आप देखो, एक गुणा दो, दो गुणा तीन, तीन गुणा चार, आप जान सकते हो कि एनवा पद आप डायरेक्ट बता सकते हो कि जी एक दो तीन जा रहा है तो एक बटा एन गुणा एन प्लस वन होगा। लेकिन हमारी समस्या का हल वो नहीं है, तो हम क्या करेंगे, इसमें एक और पैटर्न देखेंगे और वो पैटर्न आप देखोगे कि एक और दो के बीच में कितने का डिफरेंस है, एक का। दो और तीन में कितने का डिफरेंस है, एक का, और तीन और चार में भी एक का। तो मैं एक काम कर सकता हूं, क्या, एक बार करके देखते हैं। अगर मैंने इसको ऐसे लिखा तो क्या मेरा लिखा हुआ इसको सेटिस्फाई करता है क्या, चेक करके देखते हैं। एक गुणा दो लघुत्तम हो गया, दो में से एक गया तो एक बचा, हो गया। आगे देखते हैं, हो सकता है और आगे हो या ना हो। तो आप देखें, इसको मैंने ऐसे लिख दिया दोनों को अलग अलग, दो गुणा तीन हो गया, ऊपर तीन माइनस दो ये भी हो गया। इसका मतलब एक पैटर्न नजर आ गया। और अगर इस तरह के प्रश्नों में आपको पैटर्न दिख गया, अब अगर एनवा पद आप लिखोगे तो आप लिखोगे एक बटा जो पद है, चूंकि पूरे पद हैं एन, और एनवा पद था आपका एक बटा एन माइनस एक बटा एन जमा एक।
क्या खास बात रही? क्योंकि अनुक्रम का उद्देश्य भी यही था कि आप पैटर्न देखें, जो निश्चित पैटर्न से संख्याएं बढ़ रही हैं। अगर ये पैटर्न आपको दिख गया, प्लस का निशान है, आप देखोगे ये कट रहे हैं, आप देखोगे ये कट रहे हैं। अगर इसी तरह से कटते रहे, कहां तक कटेंगे? क्या पहली संख्या कटी? क्या नहीं कटी। पहले ब्रैकेट की दूसरी संख्या दूसरे ब्रैकेट के पहले संख्या से कटी, इसका मतलब लास्ट में जाकर के एक बटा एन कट जाएगा। और जब वो कटा तो हमारे पास बचा क्या? एक माइनस एक बटा एन जमा एक, ये बचा। अब इसके बाद एन जमा एक हमने लघुत्तम ले लिया, एन जमा एक माइनस एक, ये कट गया और इस तरह से हमारे पास आ गया। ये सीधा सीधा हमने सम निकाला है, एंथ टर्म नहीं निकाली थी। तो इस तरह से जो प्रश्न देखने में थोड़ा सा ऐसा लग रहा था, अनुक्रम का असली उद्देश्य आप उसके पैटर्न को पहचानें और पैटर्न पहचान करके अगर हम प्रश्न करेंगे तो आपको प्रश्न बहुत आसान हो जाएगा। इस तरह के प्रश्न आप करें, बहुत आनंद आएगा आपको, डेली लाइफ में भी गणित में मजा आएगा। आप करें, पूरी अभ्यास आप आराम से कर चुके होंगे। तो हमने इसमें क्या-क्या पढ़ा वो एक बार दोहरान कर लेते हैं कि हमने क्या-क्या देखा। हमने देखा कि इसमें समांतर श्रेणी और गुणोत्तर श्रेणी जो भी हमने पढ़ा था, समांतर माध्य, गुणोत्तर माध्य। एक और चीज मैं यहां के साथ-साथ आपको बताना चाहता हूं, समांतर माध्य यानी एएम, गुणोत्तर माध्य यानी जीएम। एक और आपने पढ़ा था एएम्स, आपने पढ़ा था जीएम्स, और एएम और जीएम आपने पढ़ा ही था। इन सब के बारे में आपने पूरी तरह से अध्ययन किया था और आपने देखा था कि एएम का मतलब तो एवरेज यानी औसत, अर्थमेटिक मीन, लेकिन एएम्स मतलब बीच की संख्याओं के माध्य आपने निकाले थे कि दो संख्याओं के बीच के कई माध्य संख्याएं निकाली थी। इसी तरह जीएम्स आपने बीच में कई संख्याओं के गुणोत्तर श्रेणी के बीच के माध्य निकाले थे, ऐसा आपने पढ़ा था। उसके बाद प्राकृत संख्याओं का योग, प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योग, घनों का योग और इन सब का उपयोग हम अनुक्रम में जो विशेष अनुक्रम होते हैं उनमें कैसे करते हैं, ये आपने जाना। आप इस अभ्यास को करें और इसका पूरा प्रैक्टिस अपना रखें। बहुत बहुत धन्यवाद।